हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं what's up के वीडियो कॉल सेटिंग के बारे में और गाइस अगर वीडियो कॉल करते समय कोई प्रॉलोम आती है वीडियो कॉल नहीं होता है कोई दिक्कत आती है तो उसका भी सलूसन बताने वाले हैं तो देखिए करना क्या है सबसे पहले जब आप वीडियो कॉल करने जाते हैं तो सबसे पहले आप चेक कर लेना कि आपका इंटरनेट चालू है कि नहीं है अकर आपका इंटरनेट चालू नहीं रहेगा तो वीडियो कॉल नहीं होगा तो आप इंटरनेट चालू करके वीडिय 5GB मिलता है वो बचा है कि नहीं अगर आपका पूरा दिन का इंटरनेट खतम हो गया रहेगा और आप वीडियो कॉलिंग करेंगे तो वीडियो कॉलिंग होगा लेकिन आपको वहाँ प्रॉलम देखने को मिलेगी सही से नहीं होगा तो आप यह भी चेक कर लेना तो इतना आप अगर यह सब सही है फिर चलिए वाटसब को ओपन करते हैं वाटसब को ओपन करने के बाद अगर आप कैमरा पे किलिक करते हैं या वीडियो कॉलिंग करते हैं किसी के भी कंटेक्ट पे तो इस प्रकार का ओप्सन आ जाता है तो आपको यहाँ पर कांटिन्यू करना है नाट कर देना उपर ओले option पर क्लिक कर देना तो इस तरीके से आपकी जो प्रॉलम में सही हो जाएगी अब आप जिस पे भी वीडियो कॉलिंग करेंगे वीडियो कॉलिंग होगा इस तरीके से आप सही कर सकते हैं अब देखिए इतना करने के बाद चलिए setting में चलते हैं कुछ और setting जिसे मैं आपको उता देता हूँ फिर यहां पर आपको apps का option मिलेगा या app management का इस option पर क्लिक करना है फिर उपर option मिलेगा apps का या app management का इस पर क्लिक करना है यहां पर पूरी app list आजाएगी यहां से आपको whatsapp को खोज लेना है जो कि आपको नीचे मिल जाएगा तो whatsapp पर क्लि permission allow यहां पर सोब कर रही है जो permission allow नहीं यह नीचे है not allow में इस पे click करके allow पे click कर देना है इस तरीके से आप सभी permission को allow कर देना देखिए मैं सभी को यहां से कर देता हूँ पिसके सभी permission allow हो चुकी है आपको भी ऐसे ही करना है फिर आ जाना है होम स्क्रीन पर अब अपने मोवाइल को एक बार री स्टार्ट कर लेना है या फिर स्विच आफ करके स्विच आउन कर लेना है फिर जो आपकी प्रॉलम रहेगी वो 100% ठीक हो जाएगी वीडियो कॉलिंग में आपको प्रॉलम नहीं होगी इस तरीके से आप सही कर सकते हैं तो आज करूं बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू